कोविड संक्रमण की रफ्तार के साथ ही शासकीय अस्पतालों में बनाए गए कोविड वार्ड धीरे धीरे फुल होते जा रहे हैं। इसे देखते हुए अस्पताल को नए वार्ड शुरू करने की जरूरत आ पड़ी है। इसी कड़ी में इंदिरा गांधी शासकीय वैद्यकीय महाविद्यालय व अस्पताल में दो नए कोविड वार्ड शुरू किए जा रहे हैं। इन वार्डों में कुल साठ बेड होगी।
संक्रमितों की संख्या बढ़ने के बाद नए वार्ड को शुरू करने की जरूरत महसूस की गई थी। प्रशासन ने तैयारी शुरू कर दी थी। साथ ही वार्ड में मरीजों के उपचार व देखभाल के लिए आवश्यक स्टाफ मांगा गया था। इन मांगों को पूरा कर दिया गया है। नए शुरू होने वाले एक कोविड वार्ड में बेड की संख्या 35 व दूसरे में 25 होगी। आने वाले समय में कुछ और वार्ड शुरू किए जा सकते हैं। सूत्रों ने बताया कि शासकीय मेडिकल अस्पताल की तुलना में मेयो में संक्रमित मरीजों की संख्या अधिक है। मेडिकल में दो सौ निन्यानवे मरीज उपचार कर रहे हैं, जबकि मेयो में 350 मरीज है। मेयो में nagpur शहर के साथ ही ग्रामीण व छत्तीसगढ़ व मध्य प्रदेश से आने वाले कोविड संक्रमित मरीजों का उपचार हो रहा है। शहर की तुलना में मेयो में ग्रामीण क्षेत्रों के मरीज अधिक है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसे, BCN news, nagpur.